कच्छया एगारामा पढ़नोंने बायवेनी अर्लाइ मेरो येस यूटुब चैनल ड्रीम्स लॉर्निंग जुनमा स्वागत्छ आज मा कच्छया एगाराको बायवेनी अर्को लागी कंपल्सरी इंग्लिश को आ रेड रेड रोज बन्नी जुन रवोड बन्स को जुन पोएम छै त्यो पोएम को टेक्स्ट बुक मा भयेको च्पस्टेंस अर्योंको आण्सर सरूलिए रायकोछ अब अबमा मा एस बीटीयो मा चाहनी अम्रो टेक्स्ट बुक माँआपका क्षिणाई अरका ऐंसरी गरर देहाना गरर केशचे बोला सेक्षोन साय अर्ण्ट देख्स्ट और अब सी containing ध टेक्स्ट मा क्ई हमा प्रीक्संस अर्ट कें अल्टसका आंसरी मसी कमया फिर्जी को तिंग माले कर सकर किसुछू आम भाय भी निया अला सकुछ एइड़ कीची निद्तोinstall लिए डिएक डेंपने कीछ यो चाहि निया स्टेंम से निया सुंहीं रावस अब इसको एंसर चाहि एस प्रकार लेखने सब्सक्राइब और पोसीबल एंसर उचर एस तके उन्या सबने यह चानि यह एक्जाम्पल हो यह चानि नमुना हो यह ते किसम को एंसर लेखना सब्सक्राइब चाहिए अब एंसर कस्ता चाहिए यह तरीका बड़ा में एंसर कटेगे चुछ Oh my love is like a red red rose यह Oh my love is like a red red rose बननी यह पोहिम हो जुन पोहिम चाहिए A red red rose को long title हो यह को ड्वीटा टाइटल हो चाहिए और शोट रोड़ा लांग चाहिए Oh my love is like a red red rose अत्वार शोट फर्मा a red red rose बनी बनी चाहिए यह चाहिए कि उता लिरिकल लिरिकल बैलेड हो यह चाहिए पोहिम को जान्रा मदे बैलेड हो जुनमा चाहिए लव को बारेमा romantic love ideal love को बारेमा story telling बनी चाहिए लिरिकल बनना चाहिए musical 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 poem हो यह song हो इसला हमी ballad को जान्रा अर मदे में यह उटा हो ballad जुन लिरिकल पोहम अंत्रकत पर सा लिरिकल पोहम अरको poems जान्रा जमा यह उटा पर सा lyrical ballad इसमा चाहिए आमदे यह उटन पने कुरा की बन्दाखरी इसमा चाहिए यह यह A B C B rhyming scheme होंच यह ballad मा ballad को फोम मा खासकर रायमिंग scheme यह उटने बनी A B C B होंच यह पोहमा पनी A B C B rhyming scheme चाहिए ballad मा खासकरी यह स्थे किसम को love समंदी कुरारू love समंदी कुरारू story अरू legend patriotism संग समंदी कुरारू legendary story अरू इसको बारी मा चाहिए कथा उन्च तर गीत कुरुपमा कथाला गीत कुरुपमा बनींच यह आमी ballad बन्चम poem कुरुपमा बन्चम musical quality उन्च written by Scottish poet Robert Burns this poem is about romantic poem को main theme main theme romantic love central idea poem को central idea romantic love which last longer romantic love physical attraction life focus eternal spiritual love last longer omar immortal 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 love को बारी मा बले कुछ even after the doom of the world or humankind बन्च यह जयरी बन्च संचार को अंधी बन्च माया बन्च माया बन्च माया रुल चार लान in the first stanza the poet compares his beloved in elite beloved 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 topic compare the first stanza poem line Hag रेडर रोज रोज अब वन्हाज ऐसरी डोफ एलोफ बड़ छान कियो भॉन्हाग करि यहसमा चैनी आजिमॉल अफ लाब प्ता इरी चार्म को उर्डाहँ मुझे हाँ Third seconds अथबा फ्रेशनेस यो लेडी को विलावेट को फ्रेशनेस, अट्राक्शन, चार्म, ब्यूटी, फिजिकल ब्यूटी ला रोज को ब्यूटी सामा कम्पार करेगो सो यो प्यमा यो इन ते चार्म, फिजिकल को ब्यूटी लिए सिमिली को प्रेख़ेगो सिमिली को ब्यूटी साफंग प्यूटी साम्पार को लिटार्य को ब्यूटी लजिए सो जशमा कम्पार फिजिनीतों राघ चिसनीती लिआस हो सनीता na यो प्यूटी लिए ट effectivement कम्पार करेच थो चेलर रिए लिए नेंलिëन हो ज़िए इंफ्वेड् सब्सक्राइब जा रिमेलिभा वर्जिए तिसेजिन गरेंचेल है थेतीक। ज़िए रिमेल ने भी तॉर तटीज सब्सक्राइब लेठीड. attraction of a rose is compared with the freshness, charming beauty and attraction of the lady and there is the second comparison using the same simile the second comparison is between her sweet and magical voice with the melodious tune her sweet and magical voice is compared with melodious tune of music the musical instrument is properly played with the sound and melodious tune the voice line is compared to the voice line the voice line is compared to the organization the melodious tune and production is properly played with the music instrument करें होुष म्राइब के संगे शाले क्यार। ज But it's a इस तो किसम को तून सुन के वा नं के आ आख होुष एहा जो। ऑबूर में ओड़ाए बिला भारो फ्ट चाहाान वलए भारो भिला भारो sek्या होुष र सिख प्लाफ भार्लो सबस्टंगरे प4 अंध चर्शन करसा है। 3 म सबस्टंगरे भी सिर्चा जर्शने करोगोड höर्शनरी एर प्रोमिस है भी सता है। bony lace भाँचा, sweet art, beautiful lady, beautiful beloved, beautiful lover, speaker को उसलाई प्रोमिस करेगाचा करेग प्रोमिस करेग छानी, he loves, या बाचा मायागरने, आजीवन जिन्दा की बहर अथपा या दर्ती राउंजल, अथपा या संचार राउंजल समायागरने प्रोमिस करेगाचा यह लब्स रह परेमाच और इस लब नेवर डाइज इवन दो इन्स बन्चाया इस नेवर इंडिंग लव बन्चायाओ नेवर इंडिंग लव इसको प्रमिस करिया कशा है लप्स अर्फर अर्बर इतर्नल लवप नियुश को प्रमीस करेखे अहा इंग यह प्रमीस का दखरी घ्रियों को सहनiji धवी अाब्ब्स क्डेखाथ अन्यण ज खि करेखे लिए आपनो से ख़ाएपर बोल को यूश करेखे और आफना बैसा रिणारी डिवाइश हो लिटरारी डिवाइशो ओ डिवाइशो जस्मा की गरे कुणच आपनी इम्पोसिबल इम्पोसिबल तींग्स आर्मेड पोसिबल पोसिबल यह बड़े चल्णाय करे कुणच आपनी exaggeration exaggeration नम निया पाऊनो सक्समा अब बड़ा चलाय करेकुछ impossible things possible to अब यह exaggeration किना करेकुछ intensity of his love माया को जुन्ना उन्चान इह intensity, immeasurable deep love, adorable love eternal love तो इसको intensity देखानो का लाई यह आपर बोल को युजगारेकुछ पोई मा seas go dry which is impossible or that this thing never happens until there is an end of the world अब यह आपर बोल अरशमा की युजगारेकुछ निए seas go dry बनेकु समुंद्र को पाणी नसुक निजल समा माया को रहन चू बनेकु इसमा समुंद्र को पाणी यह natural order मा अबचने natural world मा यह आपर बोल्ड मा समुंद्र को पाणी शुक निजल समा को कलपना गरना न सकीने कुराओ समुंद्र को पाणी शुक निजल समा यह संसार को अंते end of the world end of the world संसार को अंते नभय समा अबचने संसार रहन जल समा यह सतार्ती रहन जल समा माया गर रांच बनचावले यह किसम को माया को प्रोमिस करे कुछा overall यह क्वेस्टन में की कुराओ सोध्य कुछा नि क्ये बाचा गरे कुछा बनदा खरी eternal love को adorable love spiritual love को अबचारभ न Southern ऑंचा इमलेश करे छाथ अब ओकरक्षा इमलेश कहा अबचार नि माया अबचावले वस्ता इमलाबचा अबचा नि स्क्ताल सिदू醊 कि को प्रोमिस यह जाता हुर नि सिनर गेश्डलраж यह थे तो की Si birthday यह लेंगज को होगी यह आइपरवाल, यह नोल्यखे होगी इमेजरी में स्ताय में झालMad Lead mental picture Arouse in our minds when we read the words in the poem कभी तापर दें कभी ते खностиक्पने words of the border जुन मां में आम रोछ टिक्ट्ट्रा आऊचा तेल आमी इमेज उंल्ड इमेज बुदिनुना अर आजने फिक्बावίν नगाओ वूँछा वूँछा बीजुल माद जीं पारी रुप सिखत है चाली में रॉप कुटने ठाहन मेरअद प्रयूकरग। चिकर क्टनेयो है ते रॉप ra रॉप कि Account 4D मेरउट कार चिकर में अफरोग भावन इशित है रॉपे था यहिंखि कुटना व्योट्राइज़ नीन मेल्टेट रोग है। अग्योर करें एक की निन्टेन वेट रहा सेख़ेज भी आपशचिको के लोग सेख़ेजिल आपनले निन्टेन्सिटी की देख़ाऊना, इसले अग्दम अमेज़ की ओक्यादी नजहीं देख़ाऊना नापना आपना नापना इमेज़े आर युज्स टो एक्जा जारेत इस प्रहमिस लाग एक्जारेत करना उलस चाहिता नि इंटेंज मेज़ेत करना को लागी यह इमेजरो लायाक्यों चाहिता he loves her until the seas go dry and until the sun melts the rock either you want a good rock now to turn no paulun jilsama samundhra ka paani nashukun jilsama my garden juban asipan nale I'm the key one person who's come my eternal so so the amount of summer ironsa skamaya koilipani more than this means he love is eternal and it never dies I think he has used such images and hyperbolic language to convince his beloved that she is only the girl umatre waiya sansharma ule maya gaar ni kati wane ko umatre wou eklo kati ho usleya matre maya gaar saha or like us or like us or like us to maaya jun kisim koada bilha bilha gornu panini maya sani or lewe le gordon oru chai na uskai u singal galo uh umi loves a lot such kind of promise are made by new lover to romanticize their love to each other or a question cha d nobara ma d ma kye suja kya in the last abha aami poem ko last banne ko fourth stanza ae jama chao aada stanza cha cha fourth stanza ko kura garda khari fourth stanza ma kye event what event is about to happen kye ghatna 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 ghat raha chate ya event ko bhaerima so deku sa by mentioning the number of miles he said ye number of miles on y hadah ten thousand miles paansbali ten dhousand miles and the 10 thousand mils miles distance haini 'thistance kepande mo ana population habala jae pa ما i purp weilu pa raha chez yoes pao material gele Chronicle In the last stanza of the poem, a red red rose, the speaker directly addresses his beloved This is the time when there is going to be a physical distance They are parting to each other but his beloved can't tolerate this separation This is also hyperbole because it was impossible to cross a 10,000 mile This is the time when the poem is written He wants to assure that he will come again This is the time when the poem is written Which image in the poem do you find? This is the figure of speech Figure of speech Or literary device Literary device Literary device If you want to recall using the problem is written You could know the poem You could recall this poem So, this will be done You should see the image The image is a big picture From this image It will also be drawn to the image Again, this is melted rock Melted rock And dry season Dry sea यह यह रिता चने है उन्यूज आँज हूरी है। आँज वजह वर पोंदा दाज focusing on the आँजे करिया । आँज़ महालग किन्यूज य। Equ packaging is चने है। 把 इन्यूज आँज में है। और उसल इमियरा ए अर्भाच माँ मुजभा हरू अवाच अने च्रेंजह खाल गो हा है है नहाँ झाल कि सूर्पराइज झाल करिंग और में तो में आनी खाइज सीय अա हर आना मैं का र्फार या इस्ट love or to immortalize his love by bringing the impossible images he wants to say that his love his love to her he is immeasurable immeasurable love, why never ending never dying never dying image okay never dying love reference to the text describe your question प्रेशनर चाह, what can you infer about the speaker's devotion, devotion to his beloved from the following lines, यह line बोड़ा कस्तो किसम को समर्पन, devotion, dedication, कस्तो किसम को dedication आम यह आउना सक्सम्, फागेस का ना सक्सम्, स्थाह, I will come again my love, मा फेरी आउने चाह, यह पार्टिंगो, पार्टिंगो सम्यमा, separation, separation, parting, parting, this is the situation only बोड़ा कि I will come again, मा फेरी आउने माई लाव, though it was 10000 miles, यह सम्यमा यह पार्टिंगो, last line of the last stanza last stanza को last line रहा एस बाट आम्ले कस्तो किस्म को समवर पन देहिंजा बन्दा खरी the above lines are extracted from the famous lyrical ballad A Red Red Rose written by Scottish poet Robert Burns आम्ले पर्ते क्वेशन मां यको आराशनी लेखना सक्सम the poem expresses a deep love of the speaker to his beloved the above lines are the last lines of the poem in which the speaker is promising to his beloved that he will come to meet her even if he is 10,000 miles away when the speaker promises to return after a long journey knowing the beloved will have azed in the time the speaker reaffirms that his or her feelings will remain the beloved may grow less beautiful the speaker concludes by biding farewell to beloved and promising to return to her even if the journey is 10,000 miles long the beloved will likely to be older less youthful perhaps less beautiful by the time the speaker returns nevertheless hey if beauty gotla sundar tam a kamiya ola abha bhureshka lagla taip bani speaker for a fork around so bet nao olai speaker le koil ibi saatshara dena nevertheless the speaker does promise to return indicating that although the beloved may change the speaker's feeling hey beloved change bhaipani my beloved ko physical shorup change bhaipani uh usko cha in to beloved parthika juna or a feeling cha juna emotion cha juna maya cha to koilipan cha juna constant raeran cha through the final promise the poem indicates again that the love uh youthful beauty inspires need not to end when youth itself inside abha asma aamra theme ki ho bae hansha deekhko cha what is the theme theme banna lehya mukhe bhashtu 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 central idea central idea poem ko central idea ki wata bane kha cha ianam mukhe bhashtu bhashtu ki wata poem ko abha esko theme ko kuragad hari yoh subject matter ko kuragad hari red red rose is love will last longer than human life wata maanchi ko jiwaan manda paani maya cha ni kya da lama sa mecha ma raeran cha lover saru marsan lover saru bitera kaay paani maya cha ni koilipani maraday na maare paani maya maraday na ma maare paani mere maya maraday na bhashtu in other words the poet says that the physical union or separation does not matter pautik rup mea naji ko nun atpa ta raunun teo thulu kura wai na tara kye thulu kura wanda khari what matters the most is the union of two souls with the bond of eternal love yoh ananta yoh eternal love ko jun gaatho jun bond leh dhuita soul lehya cha ra gaashya ko sa teo chan thulu kura wai teo chhandik chan separation chhandik union chan thulu kura wai na bandai chha this poem also teaches us that lovers die physically but their love never dies the poem begins with the description of physical beauty of his beloved and initially we infer that the speaker is attracted toward physical surma poem par dakhari physical beauty maa attraction baako sa dekhin cha poet a speaker tar bashta ma thi wai na but when we read the oil poem the speaker is not talking about the physical love yoh jun uh oh dikh jun maya ansar svarila ererkaran emaya tiu maya wahina instead is talking about eternal love which never dies even the beautiful lady becomes exit because of his comparison of his beloved to his strange and unusual things we come to know that his love is permanent permanent love nay is ko zhani kiwata it uh the movie paraphrase the whole poem into simple prose form ancha poem lae paraphrase karne प्रोस को फर्मा लेखा बनेखा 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 अपरी स्दिर्वाइड मेर pertaining अचprom सॉures केरिक पिंघ сторону विट हमा कार एंस इमोसे आपया स्वकाऊ का स्पिकर प्रेफ इस भी राइपकर वि़ ए्धिनी ओ कि जा एंसे है पूर रावर जार जाstill will stay until the seas dry up and the rocks melt with the sun because his beloved is so adorable for some reason he has to go far away from her but he promises to return even if he has to travel thousands of miles to win her back what in chance the reader is the metaphorical representation of love through the natural phenomena sea and sun okay अब हैसमा लिट्रारी डिवाइस हरु को बारे में क्वेशन चाहे लिट्रारी डिवाइसेज को बारे में डेफिनेशन में देखुचा आपनो आइडिया, इमोशन रा फिलिंग अरुछानी ग्लेरले एक्सप्रेस करना सजूला बना हुचा रा तिसते करी also helps the readers understand those more profound meanings रा की मेनिग की क्रा बना ख़जी को रखुचे रेखुचे विखुचा रा फिलिवाइस एकडम इंप्रेंट चाहे इंप्रेंट चाहे किना बनाथ है एलिटली चाहे राइटला writer and reader तुबे ले येल्प करचा analyze the poem in terms of literary devices अब ये पोईम ले analysis गहरा बनाया चा symbolism, simile, imagery, alliteration, assonance, ये कुल आरव येरा बनाया कुछा ये माथी ये कुला दोर ये कुछा माथी क्वेशन में बखा बनाया the analysis of some literary devices used in this poem has been listed below our simile, माल अगिपन बन्चा का चुछ simile का बारे मार यहां बन्चा simile is a device used to compare an object or a person with something else to make the meaning clear to the reader there are two similes used in the poem the first is used in the first line oh my love is like red red rose here the poet compares his beloved with red rose the second is used in the third line oh my love is like the melody the poet compares his love with the sweet melody this is a simile simile is a comparison comparison you can compare it on and we are using words like or as like or as use compare पहर करने, consonants बन्चा अथवा और को सब्दमा अला बन्दा खरी, alliteration alliteration को प्रियोग बन्चा अला, repetition of repetition of consonant sound in the lines, in the line of the poem, in the line of the poem, poem को line अर मापय को जुन तो consonant sound को repetition जा अला, alliteration अथवा अस consonants मन्चा, is the repetition of consonant sound in the same line such as, example law, line here, यह बन्चा अला, sound repeat बन्चा, यह ला, यह वहल मापय को sound or while मापय को sound, law sound repeated बन्चा, यह अला आमि अलिटराशन मन्चा, अब इंजाम्मेंट यह देगा चाहिने, पोर देना, दिस्ते गरी symbolism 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 means to use symbols to signify ideas and qualities, giving the symbolic meaning different from the literal meaning approach to signify próse, पत्राशन में, अला रिवार्शन में को झांतलां अला हिमेजरी इनकाऊच्छ ओ करें कżenia यह रखने फिर्ट बमुट द सबस्ते साथ नियुटिश रखने के लुटियुट है अ विजम में वर फिर्ट सृंग कर दो पिध ए। और था दो, युटाव अट आर भी सिंथा गार थाउं लुटिश सरों हिा विजम कसे विजम दो कि अगा रखने विजम भागो ए अटरी जिन्दगी रहे सम्मा, बाचन जल सम्मा, साच सम्मा, यह सनी इमेजरी बाया ऐका इसंञेंगे को वग्रिटी शेय हों को एक आलीटे टोल् ellesो हो इते हों को इते हैं시 पार्वल सांड एक वायो समय संगे की शेय है कि पैपरल प्रवेय थेयुडाώ। explain its purpose , आइपर बोल कीना यूज़ गरिण चाहे है इसको सानी पर्फश देने लेखना परेओ citing बने का example, त्यांका example देरा, पोएम बड़ एक्जामपल देरा आइपर बोल का यूज़ का सरिकरिक़ जटी लेखना परेओ अचेह hyperbol is a device used to exaggerate a statement कुने पनी बनाय लाए exaggerate करनु परे बनाय चड़ाय गरनु परे बनी तया लाए गर्दा खेरी hyperbol को युज़न्चा for the sake of emphasis में इसको focus मने को emphasis कुने कुराय मा focus करना को लागे emphasis करना कलाय hyperbol को युज़न्चा the poet has used hyperbol in the last line of the second stanza till the seas gang dry and it says that is love will flow even when the seas dry up the second is used in the third stanza and the rock melts with the sun ओधिस ही टाल ग्लांठ यह नई पर भकर अग्जकत पहुँ हैаз Hangignan ऑ्र कोल ऌ टाल सिर्थ Sumo लिए तो कि आदल सिर्थ वह परिफीप वहो यह बरि में प्रट आगज़ निद्यु वह मुनीज्वा बन्हें has become a refrain as it has been repeated in the second and third line third stanza second the third stanza your line your lines a need a repeat work was a lesson the refrain once okay a bagi your tinta questions any by when only after practice going for noon sir what kind of love is expressed you might see I see cancer is going to laugh again second sir do you think that love has power love my power own sir why do poets compose poems addressing their beloved poem poet or lay aph no available address karra kina poem lesson poetry is the expression of feeling and emotion of yoke krala explainer you answer aru chani bhai bhai nila aphi practice karna panay cha aster aaj ako video ma ethi nahi abo arko topic ma arko video lera aunenshu tethi tethi njalko lagi video lera aad